भाईयो बैनो पाकिस्तान को मिली खुली छूट के कारण हमारे देश में आतंग की हमले बहुत आम बात थी। आज भी स्री रंका में कितना भेंकर आतंग की हमला हुआ है। लोग भगवान इश्व की प्रांसना कर रहे थे। चर्च में थे। इस तर का पर्व मना रहे थे। और आतंग वादियों ने जाकर के सेक्ड़ों लोगों का मार दिया है भाईयों। क्या गुना था उनका। भगवान इसु के चर्णों में बैट करके प्रासरा कर रहे थे। या तंगवाद थलता चला जा रहा है। भारत में भी तंगवाद ने 40 साल में भारत के नाको दम लाकर कर रखा हुआ है। हमारे बीर जवान तिरंगा लपेट करके उनका शरीर घर में लोट आता है भाईयो। आए दिन हम बलिदान देते चले जाना है। भाईयो बहनों इन आतंग के सरपरस्तों को सबक सिखाना चाहिए इस देश से आतंग खतम होना चाहिए कि ने होना चाहिए। वीरों की जिन्दगी बचनी चाहिए कि नहीं बचनी चाहिए। और भा उनके घर में गुश करके मारता हूं जी और ये शबूत मांग रहे हैं शबूत अभी कुछ दिन से बंद हो गए है जैसे पब्लिक में गए तो पता चाहा पहले वर दूसरे चरण में देश की जनता ने उनको ऐसे सबूत दे दिये उनका मूह लटका हुआ है लेकिन साथियों ध्यान रखिए हमने आतंगों को गर में गुश कर मारा चोट उधर पड़ी और पीड़ा यहां पर हुई आसू यहां बहने लगे भारत ने पाकिस्तान की धमके से डरने की नीति को छोड़ दिया यह ठीक किया ने मैंने गोना आये दिन हमारे पास नुकलियर बटन है नुकलियर बटन है यही कहते थे हमारे अख़बार वाले भी लिखते थे पाकिस्तान के पास भी नुकलियर है तो हमारे पाथ क्या है बैए ये दिवाली के लिए रखाए गया ये क्या थरीका है भाईजों बैनो हमने आतंकियों के मन में डर पैदा किया ये ठीक किया कि नहीं किया वरना आए दिन इंदुताई में धमाके करते रहते थे कभी अजमेर में धमाका कभी समझोता एक्स्प्रेस में धमाका कभी मुंबई में धमाका कभी हैदराबाद में धमाका कभी काशी में है, कभी अयोध्या में, कभी जम्मू में, पांच साल से सब बंद है ना, हाई कर नहीं, ये पुलिस वाले तो वही है, पुलिस वाले तो वही है, ये बंद क्यों हुआ, ये बंद क्यों हुआ, क्या कारण है बंद हुआ, क्या कारण है बंद हुआ, दोस्तों, आपके वोट की ताकत है कि मोदी ये कर बा रहा है भाईयों बेनों हमने पाकिस्तान की सारी हेकड़ी निकाल दी उसे कटोरा लेकर दुनिया भर में गुमने के लिए मैंने मजबूर कर दिया है ठीक किया ने किया ठीक किया ने किया आप खुश है आप क्या जिर्वाद है न आप बाद पांच साल मुझे मुख़ा दीजिए फिर देखे आपको लगता है ठीक किया लेकिन कॉंग्रेज और इसके महा मिलावटी लोग है उनको लगता है ठीक नहीं किया उनका केहना है आतंगवाद रास की रक्षा यह मुद्दा ही नहीं है अरे मेरे वीर बेटे तिरंगा लपेट करके घर आ रहे हैं और तुम कहरे और मुद्दा नहीं है कब तक? कब तक मैं देश के वीर बेटों को मनने दूंगा؟ यह मुद्धा है कॉंग्रेस के नामदार कहते हैं कि मोदी को भारत के शाओरिये की बात नहीं करनी चाहिए क्यों भाई तो क्या मैं या बजन मनली चलाने आया हूं क्या क्या खरी कहा है क्या आपको पता है कि कॉंग्रेसर क्यों कह रही है साथ क्यों इसके पीछे एक पुरा इतिहाथ है जिसका अहम सेंचर ये बाण में रहा है राजस्तान रहा है यहां की वीर माता है रही है यहां अनेक पूर्व सहिनिक हैं जिन्होंने 1971 की लड़ाई में हिस्सा लिया था तब हमारे सहिनिकों के सहौरिय के कारण पाकिस्तान का एक बड़ा हिस्सा हमारे कबजे में आया था 90,000 पाक सहिनिक हमारे कबजे में थे साथ लेकिन उसके बडले में हमने शिमला में जाकर क्या किया सरकार ने टेबल पर सब गवाँ दिया जो जवान जीत करके लाए थे दुनिया पर से जो दबाव भारत पर पढ़ा और सरकार ऐसी काम गई कि उन्हों ने हस्ता ठर करकर के मामला पूरा कर दिया अगर उसमें मोदी होता तो 90,000 साइनिक भी वापस कर दिये और हमारी जमीन जो लाहे थे जवान वो भी वापस कर दिये भाई और बहनों वो सुनहरा मोका था उस 90,000 युद्ध केहदियों के बदले में जम्मू कश्मीर की समस्या को हल करना गुस्पेट की समस्या को हमेशा के लिए हल करना भारत के हाथ में तुरुप का पत्ता था भाई लेकिन मोका गवा दिया परिणाम पूरा भारता भुगत रहा है वहीं आज की सिथी देखिये साथियों भारत में बिना युद्ध के पाकिस्तान की सीमा के भीतर गुजगर आतंकवादियों को धेर कर दियाएगी और पाकिस्तान पूरी दुनिया में रो रहा है पूरी दुनिया भारत के साथ है आज और ये होती है दम्लाली सरकार